हाँ जी दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूँ रविंद्र सिंह और आप देख रहे हैं गेट चैनल। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं headroom, जो कि आपका मेनली amplifier में यूज़ होने वाला टर्म है। इसके बारे में आपको कंप्लीट डिटेल बताऊंगा कि आखिर इसका मतलब क्या होता है, आप इसको किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं amplifier लेने से पहले, क्योंकि amplifier लेते समय आपको इस चीज़ के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। चैनल में नए तो चैनल को SUBSCRIBE कर लेना, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कर दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं headroom के बारे में। अगर मैं आपको इसका टेक्निकल डेफिनेशन बताऊं, it is the amount of power in watts that an amplifier holds in reserve to deal with brief spikes in signal. मतलब क्या होता है कि आपका amplifier का वो टेंडेंसी जो एकदम से जो आपका सिग्नल बढ़ जाता है, स्पाइक इन सिग्नल, जिसका मतलब वही होता है कि एकदम से सिग्नल बढ़ जाना, है ना। तो वो जो जब स्पाइक सिग्नल क्रिएट होते हैं तो उसको डील करने के लिए जो आपका पावर बचा रहता है, जो रिजर्व में रहता है, उसको हम headroom बोलते हैं। और headroom जितना ज़्यादा हो उतना आपका जो amplifier है सेफ रहेगा, आपका स्पीकर सेफ रहेगा और मोर क्लियर आपका साउंड आएगा, है ना। अब स्पाइक इन सिग्नल का मतलब क्या होता है कि स्पाइक इन सिग्नल मतलब स्पाइक्स कैसे क्रिएट होते हैं सिग्नल में। आपको अगर प्रैक्टिकल एग्जांपल बताऊं तो आपने, आपके साथ भी ये बहुत बार हुआ होगा। जैसे आपने एक सेटअप छोटा सा लगाया है, आपने एक amplifier कनेक्ट किया एक स्पीकर के साथ, एक बॉक्स के साथ, ठीक है, और उसमें आपने म्यूज़िक प्रोवाइड किया है मोबाइल से, आपका मोबाइल उसमें कनेक्टेड है, आपने म्यूज़िक चला रहे हैं, आपका बढ़िया चल रहा है, बट एकदम से कोई दूसरा पर्सन आता है और आपका मोबाइल अपने मोबाइल के साथ चेंज कर लेता है, वो दूसरा म्यूज़िक वगैरह चेंज करने के लिए, ठीक है। और उस टाइम पीरियड में जब आपका मोबाइल चेंज हो रहा है, आपका स्टीरियो पिन वहाँ से निकल, आपके मोबाइल से निकल के दूसरे के मोबाइल में लग रहा है, अगर आपने वॉल्यूम कम नहीं किया है, उसी वॉल्यूम में एकदम से आके चेंज कर दिया, काफ़ी लोग ऐसा करते हैं, है ना, म्यूज़िक बदलने के लिए काफ़ी लोग ऐसे बीच में आके एकदम से चेंज कर लेते हैं। तब क्या होता है, आपने देखा होगा कि साउंड जो आपका वॉल्यूम है एकदम से बढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, आपका पीक भी कभी कभार जो रेड लाइट रहती है वो भी क्रॉस हो जाती है, है ना। अगर आपको दूसरा एग्जांपल बताऊं तो आपने देखा होगा, जैसे आपने आपका सेटअप लगा है, आपने सेटअप लग, आपका सेटअप प्ले है, मतलब आपका प्रोग्राम चल रहा है और एकदम से आपने कोई दूसरा इक्विपमेंट कनेक्ट किया बिना जो सेटिंग चेंज किए, आपने कुछ कनेक्ट किया, तो आपने देखा होगा कि कुछ अजीब सा साउंड क्रिएट होता है। जब आप अपना जो मशीन है उसको चालू कर रहे हैं तो एकदम से कुछ साउंड आपके स्पीकर में आता है, तो वो क्या सडन जो सर्ज क्रिएट होते हैं ना इलेक्ट्रिकली, तो उसके कारण आपका जो सिग्नल रहता है उसमें भी इफेक्ट पड़ता है और एकदम से आपका वॉल्यूम कभी कभार बढ़ जाता है। ये वोल्टेज कभी कभार बढ़ने से भी आपका ये आपका जो साउंड है वो बढ़ जाता है, है ना। तो वो सब चीज़ को डील करने के लिए आपका headroom जो है मैक्सिमम रहना चाहिए। अब वो मैक्सिमम कैसे रहेगा, मैक्सिमम मतलब आप headroom को कैसे कर सकते हैं, मतलब आप जब आप पीए सिस्टम लेते हैं तो आपको जो आपका स्पीकर है उसका डबल अमाउंट ऑफ amplifier लेना पड़ता है। मतलब मान लीजिए आपका स्पीकर है 500 वाट, है ना, और कंटिन्यूस पावर में अगर 500 वाट वो देता है तो आपका amplifier लगभग 1000 वाट का लेना चाहिए, क्योंकि आपका जो स्पीकर रहता है उसमें भी अलग अलग वाटेज रहते हैं। मतलब एक तो आपका आरएमएस जो आपको पता होगा रूट मीन स्क्वायर के हिसाब से जो आपका वाटेज बताते हैं और पीक पावर जो रहता है, है ना, और दूसरा आपका कंटिन्यूस पावर भी बोल सकते हो आप।
कंटिन्यूस पावर जो नॉर्मल आपका, जैसे अगर 500 वाट अगर आप चल रहा है तो जो उसका प्रोग्राम, एक तीसरा जो रहता है प्रोग्राम पावर होता है, जो जो प्रोग्राम पावर रहता है उसका डबल हो जाता है, है ना। मतलब 500 वाट का अगर आपका स्पीकर है तो वो 1000 वाट प्रोग्राम पावर हो जाता है उसका। तो ये जो चीज़ रहता है इसको डील करने के लिए आपका जो headroom रहना चाहिए वो ज़्यादा रहना चाहिए, मतलब रिजर्व में जो आपका पावर रहना चाहिए ज़्यादा रहना चाहिए। जैसे amplifier अगर मान लीजिए आपका amplifier 1000 वाट का है तो आप उसमें 700 वाट तक का load डाल लिए। तो जब भी हम आपको amplifier सजेस्ट करते हैं तो हम आपको जब ज़रूर बोलते हैं कि आप amplifier का सेवेंटी टू सिक्सटी परसेंट यूज़ कीजिए, ताकि जो थर्टी परसेंट जो रहेगा वो रिजर्व रहेगा, ताकि आपका जो स्पीकर है उस उसको अच्छे से साउंड प्रोवाइड कर सके और सडन जो स्पाइक क्रिएट हो रहे हैं जो सिग्नल में उसको आपका amplifier डील कर सके। ठीक है, तो इसलिए headroom हमेशा इंपॉर्टेंट होता है। मतलब headroom का मतलब वही होता है कि आपका जो रिजर्व पावर रहता है वो ज़्यादा रहना चाहिए कभी भी आप जब सेटअप लगाएंगे।
तो दोस्तों दूसरा तरीका ये है इसको समझने का, जैसे कि अगर आपके पास एक कार है वो 100 किलोमीटर पर आवर उसकी मैक्सिमम स्पीड है, बट आप उसको चला रहे हैं 60 किलोमीटर पर आवर में, तो 40 किलोमीटर बचता है, मतलब आप 40 किलोमीटर तक आप इसका स्पीड बढ़ा सकते हो। तो ये इसके बीच का headroom आ गया, मतलब इसका headroom ज़्यादा है। और अगर आप कंपेयर करेंगे, मान लीजिए अगर आप उसको 30 किलोमीटर पर आवर चला रहे हैं तो 70 किलोमीटर आपका बच जा रहा है, मतलब आप 70 किलोमीटर तक आप उसको बढ़ा सकते हो उसकी स्पीड को। तो ये आपका मतलब, अ, आपका 60 किलोमीटर से 30 किलोमीटर आपका जो रहेगा, अगर 30 किलोमीटर में चला रहे हैं तो आपका जो headroom रहेगा वो ज़्यादा रहेगा कंपेयर टू 60 किलोमीटर, उसमें कम रहेगा आपका headroom. तो यही चीज़ आप amplifier के साथ कर सकते हैं, जितना ज़्यादा वाटेज आपका बचता है उतना आपका headroom ज़्यादा रहता है। ठीक है
दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE करना, वीडियो को जरूर लाइक कर देना। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।